हलो फ्रेंट्स मैं सुरेंद्र। और आपका मेरे चैनल यूनिक वर्ड में सुआगत है और फ्रेंट्स अज मैं आपके लिए फिर से एक नई वीडियो लेके आया हूँ और आज की वीडियो में फ्रेंट्स आप देख सकते हो यह मेरे पास बहुत सारे रजिस्टर्स हैं आप देख सकते हो यह मैंने मार्केट से लेके आए हूँ और फ्रेंट्स कुछ मेरे पास लूज वाले भी हैं जो थोड़े बहुत हैं जो बच्चे हुए और फ्रेंट्स यह हैं इनको रखने के लिए फ्रेंट्स में को बहुत बड़ी परिशानी आ रही है और फ्रेंट्स मैं समझता हूँ कि ऐना ऐसे रजिस्टर्स अगर आप रखते हो तो आपको भी फ्रेंट्स इन सब को रखने में बड़ी परिशानी आती होगी और फ्रेंट्स पहले मैंने यह पाउचेज बनाए थे पाउचेज में फ्रेंट्स मैं आईसे लिखके इसको य परिशानी आ रही है तो आप वीडियो में देखते रहें तो फ्रेंट्स इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि मैं यह जो सारे रजिस्टर्स हैं इनको कैसे मैं मैंनिस करूं एक चोटी से बोक्स में मैं इन सब को मैंनिस करूंगा तो फ्रेंट्स इसके लिए मैं ए सब के रखने के लिए एक box बनाने वाले हैं तो फ्रेंट्स में box बनाता हूं box के लिए सबसे पहले friends मैं इनको cut कर लेता हूं friends मैंने सारे cut कर लिए हैं आप देख सकते हो यह मैंने कुछ इसी की size के पर यह थोड़े extra है आप देख सकते हो थोड़े बड़े भी हैं और height में भी आप देख सकते हो height में यहां इसे थोड़े बड़े हैं तो friends सबसे पहले मैं इनको इनकी इसके size के यह box के size का cut कर लेता हूं और cut करके फिर आपको बताऊंगा कि कैसे इनको use करना है और friends यह जो box है हमारा यह box मैंने mobile का box है उसके उपर मैंने paper को चिपका के इसको सुन्दर सा बनाया हुआ है इसका यह cap है और cap पे भी मैंने यह लगाया हुआ है और अब इसको friends इसके partition करते हैं हम यह friends मैंने इसके size के सारे यह जो है गत्ते काट ली हैं आप देख सकते हूं और friends यह 10 गत्ते हैं और friends अब हम इनको यहाँ पर partition करके ऐसे लगाने वाले हैं कुछ इस टाइब से friends मैंने यह fabricol ले लिया है कटोरी में और इसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया है और एक यह ले लिया ब्रश और ब्रश की मदद से इसको हम मिला लेंगे पानी को आप चाहें तो friends डारेक्ट फैबिकोल से भी लगा सकते हो बट मुझे थोड़ा से इसको पतला करना था तो इसकी वज़े से मैंने इसमें पानी मिलाया है इसकी बाद में friends पेपर को हम यह सिंपल नोटबुक का पेपर है इसको friends हम पतला पतला काट लेंगे और इसकी स्ट्रिप्स बना लेंगे ऐसे चोटी-चोटी इसकी स्ट्रिप्स बना लेंगे friends कुछ इस टाइब से साइज कोई सा भी रख सकते हैं और friends ऐसे चोटे-चोटे पीस करके हमें इसमें फैबिक वल अप्लाय करना है थोड़ा कम कुछ टाइब से और friends यह अप्लाय करने के लिए ही मैंने इसमें पानी मिलाया है थोड़ा सा यह इजी लिए अप्लाय हो जाएगा और friends अब हम इसको कुछ इस टाइब से और यह अप्लाय कर दिया है इसको लाज में थोड़ा सा अच्छे से दबादे लाए और ऐसे फैस पूरे पर अप्लाय करना है मैं कोर्डूंगा ऐसे छोटा सा और इस पे भी कुछ इस टाइब से अब अप्लाय कर देंगे ऐसे और friends ऐसे हम पूरे पर अप्लाय कर देंगे और जिसकी मदर से यह friends हटेगा नहीं और यहां पर भी अप्लाय कर देंगे और यहां नीचे भी one side छोड़ देंगे one side हमें इतना नीड नहीं है तो यह एक से ही यह आप पर इस्टे हो जाएगा तो friends मैं इन सबको अप्लाय करके दिखाता हूं और फ्रेंड्स अब हम इसमें हमारे रजिस्टर्स है वह रखते हैं तो काफी सारे रजिस्टर्स हैं यह friends मैं लेके आया था यह पूरा की 100 रजिस्टर्स इसमें से कुछ यूज की है मैंने आप अगर लूज हो तो आप ऐसे डाल सकते हो आप देख सकते हो यह मैंने कुछ डाल दी है और आपके पास ऐसे ही पूरी श्ट्रिप है तो इस ट्रिप को friends आप चाहें तो एक तरफ से ऐसे रोल करके कुछ इस टाइप से इनको रोल करके यह ऐसे पूरा रोल करके और यहां इस पे ऐसे डाल सकते हो जिससे आपको जितना यूज हो उतना आप निकालते जाएं और यह खराब भी नहीं होगा तो आप इस टाइप से भी यहां इसमें डाल सकते हो यह आप देख सकते हो पूरा की से पूरा डालनी वाला हूं तो मैं कुछ इस टाइफ से करूंगा इसकी थोड़ा बड़ा बनाऊंगा मैं यह और यह देखो यह फ्रेंट्स हमारा पूरा की पूरा यहां पर आगया है आप देख रहते हैं ऐसे ही इसमें सरे आज चाहेंगे आपके और बिलकुल भी खराब नहीं होंगे यह जो रेजिश्टर्स है और इनकी जो प्लैक्स है वो बिलकुल भी खराब नहीं होगी और दूसरा यह हमें आसानी से मिल भी जाएंगे और फ्रेंड्स अगर आपके पास एक्स्ट्रा हो तो वो यहां हम डाल सकते हैं जिससे हमें डूडने में आसानी रहेगी तो फ्रेंड्स यह सारे मैं डाल देता हूं इसमें तो फ्रेंड्स एक बोक्स में यह फिल हो गया है दूसरा बोक्स और मैं बनाने वाला हूं ऐसे ही और सारे के सारे रजिस्टर मैं उनमें रख दूंगा तो फ्रेंड्स आयोप यह वीडियो आपको पसंद आई होगी तो फ्रेंड्स प्लीस वीडियो को लाइक कीजिए और सब वीडियो में